दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel AllTechApple में। आज हम बात करेंगे जो हमारी कंप्यूटर की कुछ shortcut keys होती है जिनके बारे में हर इंसान को पता होना चाहिए कंप्यूटर यूज़ करने वाले को। तो दोस्तों, मैं आज इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि कंप्यूटर की जो यूज़फुल shortcut keys हैं जो कि डेली यूजेस में यूज़ होती ही हैं, उनको किस तरीके से आप यूज़ कर सकते हैं। लाइक यदि मैं आपको दिखाऊं कि हमारे पास जो कमांड्स हैं वो ये हैं टोटल कमांड्स जो कि नॉर्मल यूज़ में हम लोग यूज़ करते ही हैं, राइट। तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको कुछ कमांड्स के बारे में बताऊंगा, like F two, F three, F five, alt F four, control F four, control plus key, alt print screen, control alt del, control escape, alt enter, window X, like window L, win, window D, window M, window E, win shift और M, window P, window Q, window R, window Z, window plus down, window plus up, window plus left, window plus right and win plus win minus, control shift and plus escape, control plus home, control plus end, shift plus home, shift plus end. So इन कमांड से हम कैसे कैसे यूज़ करते हैं, क्या क्या यूज़ हो सकता है नॉर्मल डेली यूजेस में हम यदि कंप्यूटर यूज़ करते हैं तो इन कमांड्स का क्या यूज़ है, मैं आपको एक एक कमांड करके बताऊंगा। तो दोस्तों स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले कमांड आती है हमारी F two. Now F two command में हम जो इस्तेमाल करते हैं, लाइक इसका मतलब क्या है, use to rename. Like suppose मैं डेस्कटॉप पे लेके आता हूँ विंडो प्लस डी कमांड से, तो मैं कोई भी फोल्डर पे क्लिक करता हूँ तो F2 प्रेस करूँगा तो आप ये देखेंगे कि यहाँ पर फोल्डर पे रीनेम होने के लिए आ गया, यानी किसी भी फोल्डर को या फाइल के नेम को रीनेम करने के लिए हम F2 का यूज़ करते हैं, राइट। तो देखिए सपोज F2 प्रेस किया मैंने तो यहाँ पे ड्राइवर ऑफ MB आ गया, यानी ड्राइवर ऑफ मदरबोर्ड के नाम से मैंने इस फोल्डर का नेम अपडेट कर दिया, राइट। तो दोस्तों आपको समझ में आ गया कि F2 का यूज़ क्या होता है, राइट। तो F2 के बाद आता है हमारा F3। We can find anything, mean to say हम कुछ भी फाइंड आउट कर सकते हैं, फाइंड आउट कर सकते हैं F3 कमांड के थ्रू। तो देखिए F3 कमांड के थ्रू हम ये देखिए F3 का मतलब क्या है, इस पेज के अंदर, यानी जो भी ये वेबसाइट खुली हुई है कुछ भी फाइंड आउट करने के लिए, सपोज इस पूरे पेज में मेरे को एक वर्ड सर्च करना है सर्वर, तो आप देखिए ये यहाँ पर सर्च हो गया, आ गया। अब कितनी बार है, बारह जगह यहाँ पे सर्वर वर्ड का यूज़ हुआ होगा। आप देखिए एंटर प्रेस करेंगे तो ये देखिए जहाँ जहाँ पे भी सर्वर वर्ड होगा वहाँ वहाँ पर ये फाइंड आउट करके दे देगा। तो दोस्तों F3 कमांड के बारे में आप जान गए होंगे F3 कमांड किस तरीके से किस लिए यूज़ होती है। नाउ F5 कमांड है, it is always use to Refresh the page, like suppose मेरा ये पेज है, यही पेज है, इसको मैं रिफ्रेश करने के लिए क्या कमांड प्रेस करूँगा, एफ फाइव। एफ फाइव से क्या होगा, ये पेज रिफ्रेश होगा। यहाँ पे आप देख भी रहे होंगे, जैसे ही मैंने एफ फाइव प्रेस किया तो ये ऑटोमेटिकली, अब जैसे ये वाला पेज है, इस पेज पे मैं एफ फाइव प्रेस करूँगा फंक्शन फाइव की, तो ये ऑटोमेटिकली रिफ्रेश हो गया पेज। इस पेज पे मैं एफ फाइव प्रेस करूँगा तो ये देखिए ऑटोमेटिकली ये रिफ्रेश हो गया पेज। तो एफ फाइव कमांड का ये यूज़ है। नाउ नेक्स्ट कमांड है alt F four. Alt F four command क्या है? This command is use to close the ongoing programs. Like suppose मैं, मैं, मेरा ये पेज खुला हुआ है, मैं यहाँ पर ऑल्ट प्लस एफ फोर प्रेस करूँगा तो ये क्लोज हो जाएगा सब कुछ, राइट। तो ऑल्ट एफ फोर का यूज़ आपको समझ में आया कि बेसिकली ऑल्ट एफ फोर का जो फंडा है वो कोई भी कमांड जो प्रोग्राम चल रहा है ऑनगोइंग प्रोग्राम को क्लोज करने के लिए ऑल्ट एफ फोर यूज़ करते हैं हम लोग, राइट। नेक्स्ट है control F four. Control F four भी हम यूज़ करके देखते हैं, कंट्रोल प्लस एफ फोर। जो प्रेजेंट टैब ओपन है वो क्लोज करने के लिए हम कंट्रोल एफ फोर का यूज़ करते हैं, right. Control plus key, control plus key, अब देखिए सपोज कंट्रोल प्लस की को मैंने यूज़ किया तो ये क्या करेगा, हमारा साइज बड़ा कर देगा, यानी जो पेज हमारा ओपन है उसका साइज किस तरीके से और बड़ा कर देगा, जूम लेवल और बड़ा कर देगा। और यदि मैं माइनस यूज़ करूँगा यहाँ पे तो माइनस से ये साइज डाउन होता जाएगा, राइट। अब देखिए यहाँ पर alt plus print screen, alt plus print screen is it is use to take a screenshot of the current page. तो हमारे पास दोस्तों ऑल्ट की प्लस प्रिंट स्क्रीन का जो ऑप्शन है उसको मैं प्रेस करूँगा तो देखिए मैंने alt plus print screen press किया तो इसने क्या किया कि हमारे डेस्कटॉप की जो स्क्रीन खुली हुई थी उसका स्क्रीनशॉट ले लिया। अब यदि हम इसी स्क्रीनशॉट को अपने डेस्कटॉप के एम एस पेंट पे कंट्रोल प्लस वी कमांड से पेस्ट करना चाहेंगे तो ये ऑटोमेटिकली देखेंगे आप ये पेस्ट हो गया, राइट। तो दोस्तों आपको ये समझ में आया है प्रिंट स्क्रीन हम किस तरीके से लेते हैं। Alt plus print screen, it is use to for a take a screenshot of the current page, right. Control alt del, it is use to reboot window task manager. Suppose हम control alt and del press करते हैं तो आपको ये टास्क मैनेजर दिखा देगा कि कौन-कौन से टास्क अभी सिस्टम में चल रहे हैं, कौन कौन से प्रोसेस अभी सिस्टम में रनिंग है करंट में, और कितना कितना सीपीयू यूजेज है, कितना कितना मेमोरी यूजेज है, कितना डिस्क का स्पेस यूज़ कर रहा है और कौन कौन से प्रोग्राम्स चल रहे हैं। तो दोस्तों कंट्रोल और डेल का आई थिंक समझ में आ गया होगा कि it is use to reboot and window task manager. यहाँ से हम रिबूट भी कर सकते हैं। Control plus escape activities the start menu, like control plus escape मैं यदि क्लिक करता हूँ तो ये स्टार्ट मेन्यू में दिखा देगा कि कोई भी कंटेंट हम देखना चाहें तो यहाँ से देख के ओपन कर सकते हैं। Control plus escape. नेक्स्ट है alt plus enter, like it is use to open the properties window for the selected icon और program. Like alt plus enter मैं करूँगा तो कोई भी प्रोग्राम की प्रॉपर्टीज पे जाएगा ये। Alt plus enter, alt plus enter. कोई भी हमने फोल्डर सेलेक्ट किया, कोई भी फोल्डर सेलेक्ट करने के बाद उसकी प्रॉपर्टीज को दो तरीके से देख सकते हैं, या तो हम ऐसे देख सकते हैं या फिर हम देख सकते हैं प्रॉपर्टीज ऑप्शन ऐसे। तो ये प्रॉपर्टीज डायरेक्ट ऑप्शन ओपन करने के लिए क्या कमांड थी हमारी, ऑल्ट प्लस, पहले हम क्या है फोल्डर को सेलेक्ट किया, ऑल्ट प्लस एंटर, तो ये डायरेक्टली प्रॉपर्टीज ओपन हो जाएगी, राइट। नाउ नेक्स्ट है window plus X, it shows the shutdown option. हमने क्या करा, विंडो प्लस एक्स ऑप्शन किया तो यहाँ पर हमारा ये दिखाएगा शटडाउन के लिए option, this one shutdown और sign out, right. Next option है हमारा window plus L, window plus L, window plus L से लॉक हो गया हमारा system, right. Window plus L क्या करेगा, it locks the computer screen when use to display the hide और स्क्रीन। लाइक यदि मैं विंडो को प्रेस करूंगा तो ये क्या करेगा, यूज्ड फॉर डिस्प्ले और हाइड द स्टार्ट स्क्रीन, ये स्टार्ट स्क्रीन को हाइड कर देगा। Window plus D command is use to show hide the desktop, like window और डी मैं प्रेस करूंगा तो ये क्या करेगा, सीधा डेस्कटॉप पे ले आएगा इस तरीके से, यानी सारे प्रोग्राम्स इनने डाउन कर दिए। विंडो प्लस ई कमांड क्या यूज करता है, it is open the file explorer. Like window plus E command को मैं प्रेस करता हूं तो ये क्या करेगा, मेरी जितनी भी फाइल्स होंगी उनको दिखाएगा, सीधा एक्सप्लोरर में पहुंच जाएगा। ये this is this is called a window explorer.
विंडो प्लस एम क्या करेगा? It is minimize all the open windows. Like ये मेरी जो विंडो है ओपन, विंडो प्लस एम मैं प्रेस करूंगा तो ये क्या कर देगा? मिनिमाइज कर देगा। सेम कंट्रोल डी वाले ऑप्शन से, से, से कंट्रोल एंड डी वाले ऑप्शन की तरह ये वर्क करता है। Window plus shift plus M, it the shortcut restores all minimized windows, like window shift and M. ये क्या करेगा? जितने भी विंडोज हैं जो ओपन हैं उन सबको व्यू कराएगा। Like the shortcut restores all the minimize, यानी जो हमने विंडो प्लस एम से मिनिमाइज किया था तो उसमें यदि हम शिफ्ट और ऐड कर देते हैं तो ये वापस रिस्टोर कर देता है जो हमने मिनिमाइज किया था। देन अगेन नेक्स्ट है window plus P, select a presently display presentation mode, like इस तरीके से कि प्रोजेक्ट हमारा दिखे, पीसी स्क्रीन पे दिखे या डुप्लीकेट दिखे, एक्सटेंडेड या सेकंड स्क्रीन ओनली। मतलब बहुत बंदे क्या करते हैं कि सिस्टम के साथ साथ प्रोजेक्टर भी यूज़ करते हैं, लाइक प्रोजेक्टर के साथ साथ पीसी भी यूज़ करते हैं, तो उसके लिए हम ये कमांड यूज़ करके देख सकते हैं कि क्या क्या चीज़ें हमारी कनेक्ट है। लाइक सेलेक्ट है प्रेजेंटेशन डिस्प्ले मोड। नेक्स्ट है हमारा window plus Q. Window plus Q ये क्या काम करता है? It always open the search for the menu. Like कि हमारी जो मेन्यू है ये ऐप्स कौन कौन सी हैं, डॉक्यूमेंट्स कौन कौन से हैं, वेब पे क्या है, ये सारी चीज़ें हमें किससे पता लगती हैं? विंडो, ये सारी चीज़ें हमें किससे पता लगती है? विंडो प्लस क्यू से। नेक्स्ट आता है हमारा window win plus R. Win plus R ये रन कमांड को शो करता है। जैसे कोई भी हमें कमांड चलानी है, कमांड प्रॉम्प्ट पे कमांड प्रॉम्प्ट ओपन करना है, तो हमने सी एम डी लिख के एंटर किया तो ये कमांड प्रॉम्प्ट एंटर हो जाएगा, राइट। नेक्स्ट कमांड आती है हमारी window plus down arrow. Window plus down arrow क्या करती है? विंडो प्लस डाउन एरो ये क्या करेगा कि इस तरीके से विंडो प्लस डाउन एरो यानी उसको सब डाउन कर देगा। And window plus up arrow क्या करेगा, इसको पूरा पेज को ओपन करके दे देगा। Like it is use to maximise the windows. Window plus left arrow करेगा तो हमारी जो इमेज खुली हुई है इसको राइट साइड कर देगा और सॉरी लेफ्ट साइड कर देगा। और विंडो प्लस राइट एरो क्या कर देगा, ये राइट साइड कर देगा, राइट।
नेक्स्ट आता है हमारा विन प्लस। विन प्लस ये क्या करेगा, जूम मैग्नीफायर करेगा, यानी विंडो को जूम कर देगा, जो पेज खुला हुआ है उसको जूम कर देगा। विंडो प्लस माइनस करेंगे तो ये जूम आउट हो जाएगा, यानी मैग्नीफायर ग्लास से आउट हो जाएगा। कंट्रोल शिफ्ट और एस्केप क्या करेगा, this is use to open the Windows task bar, like control shift and escape. इससे ये क्या करेगा, हमारा अगेन टास्क बार दिखा देगा। टास्क बार एक और तरीके से दिखाई देता है कंट्रोल और डेल से। कंट्रोल प्लस होम क्या करता है, this key is use for beginning of all the document, like control plus home. ये हमारा सपोज ये ओपन है तो हम इसको कंट्रोल प्लस होम करेंगे, कंट्रोल प्लस होम, तो ये क्या करेगा, पेज के स्टार्टिंग में ले आएगा। नेक्स्ट आता है हमारा कंट्रोल प्लस एंड। सपोज मैं यहाँ पर स्टार्टिंग में कुछ भी सेलेक्ट करता हूँ, then control plus end select करा तो ये क्या करेगा, सबसे एंड में चला जाएगा। Control home, control end. Shift plus home, shift plus home, shift plus home क्या करता है, it highlights from the current position to the beginning of the line. Like यदि मैंने ये सेलेक्ट किया और शिफ्ट प्लस होम किया, ये देखिए ये क्या चला गया, जहां पर स्टार्टिंग में चला गया, shift plus home. Now shift plus end क्या करेगा, शिफ्ट प्लस एंड, ये बिल्कुल एंड तक चला जाएगा, इस लाइन के एंड तक। होम तक करेंगे तो ये पहले आ जाएगा, एंड करेंगे तो एंड तक चला जाएगा। Shift plus home, shift plus end, right. तो दोस्तों ये shortcut keys I think आपको बहुत अच्छे से मैंने समझाई थी, तो ये आपको आशा करता हूँ सब समझ में आ गया होगा। तो दोस्तों यदि आपको वीडियो अच्छी लगे तो please like and subscribe my channel. Thank you.